दोस्तों जय श्री राम और आज की इस नई वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का ये वीडियो बहुत ही ज्यादा स्पेशल होने वाला है क्योंकि दोस्तों आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं IDFC first bank की इस वाव क्रेडिट कार्ड का। दोस्तों अगर आपके पास भी IDFC first bank का वाव क्रेडिट कार्ड है या फिर आप नया क्रेडिट कार्ड अप्लाई करना चाहते हैं तो आज का ये वीडियो कंप्लीट जरूर देखें। तो सबसे पहले दोस्तों आप इस वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब करके रख ले। तो आगे वीडियो में दोस्तों हम इस क्रेडिट कार्ड का अनबॉक्सिंग करने वाले हैं और आपको बताऊंगा दोस्तों ये क्रेडिट कार्ड मैंने कहां से अप्लाई किया था और मेरे पास ये क्रेडिट कार्ड कितने दिन में पहुंच गया और इस क्रेडिट कार्ड की क्या लिमिट रहेगी, क्या चार्जेस रहेगा, इसके बारे में हम आगे वीडियो में जानेंगे। तो हेलो गाइस, मैं हूं राहुल वर्मा, स्वागत है आपका हमारे चैनल technical cg boy में। सीधी बात नो बकवास। तो चलिए कुछ नया जाने। दोस्तों अगर आप IDFC first bank के वीसा क्लासिक डेबिट कार्ड का अनबॉक्सिंग वीडियो देखना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो मिल जाएगा। और दोस्तों हमारे चैनल पर IDFC first bank के और भी बहुत सारे वीडियो अवेलेबल है, तो आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाके वीडियोस देख सकते हैं।
यहाँ पर आपको सबसे पहले बता दूं दोस्तों, इस वाव क्रेडिट कार्ड के लिए बैंक खुद आपसे कांटेक्ट करता है और इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बात करें तो ये क्रेडिट कार्ड दोस्तों एफडी के अगेंस्ट दिया जाता है। दोस्तों अगर आप दो हज़ार रुपये, दस हज़ार रुपये, पचास हज़ार रुपये या फिर एक लाख रुपये का एफडी करते हैं तो उसके अगेन आपको ये क्रेडिट कार्ड दिया जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कोई ज़्यादा खास नहीं रखा गया है, आप एफडी करेंगे तो इसके लिए आप एलिजिबल हो जाएंगे। दोस्तों यहाँ पर इस क्रेडिट कार्ड का सबसे अच्छी बात यह है, इस कार्ड के लिए आपको ज़्यादा वेट करने का ज़रूरत नहीं पड़ता। दोस्तों ये क्रेडिट कार्ड अप्लाई करने के बाद तीन से चार दिन बाद आपको इंडियन पोस्ट के जरिए मिल जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आप पार्सल का पैकेजिंग देख सकते हैं, प्रीमियम पैकेजिंग यहाँ पर किया गया है और फर्स्ट वाव लिखा हुआ है। और यहाँ पर दोस्तों मैंने पर्सनल डिटेल्स को हाइड कर दिया है, यहाँ पर मेरा पर्सनल डिटेल्स लिखा हुआ है। और इधर बैक साइड चलते हैं दोस्तों, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इधर बैक साइड में दोस्तों आपको इस क्रेडिट कार्ड को अगर आप रिसीव नहीं कर पाते तो उसका रिटर्न वाला एड्रेस यहाँ पर लिखा हुआ है, इसी एड्रेस में आपका क्रेडिट कार्ड रिटर्न हो जाता है। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले इस क्रेडिट कार्ड को अनबॉक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं गाइस, हमारा वाव क्रेडिट कार्ड का पार्सल को हम लोग अनबॉक्स कर लिए हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं फर्स्ट वाव लिखा हुआ है और आपके क्रेडिट कार्ड का डेमो भी यहाँ पर लगाया गया है। और दोस्तों नीचे में यहाँ पर कॉन्ग्रेचुलेसन्स आपको बोला गया है, तो चलो यार मैं भी अपने आप को कॉन्ग्रेचुलेसन्स बोल लेता हूँ। और उसके अंदर में दोस्तों हमारा क्रेडिट कार्ड रहता है। और इधर बैक साइड आप देख सकते हैं कतई जहर गाइस प्रीमियम लुक वाले क्रेडिट कार्ड को यहाँ पर पैकिंग किया गया है। और यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों तो यहाँ पर आपके क्रेडिट कार्ड के बारे में कुछ डिटेल्स दिया गया है। और यहाँ पर दोस्तों आप अपने क्रेडिट कार्ड को स्टार्ट कर सकते हैं, पिन सेटअप कर सकते हैं, उसके बारे में दिया गया है।
और यहाँ पर जैसे आप इसको पर्दा को ओपन करेंगे गाइस तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कतई जहर लुक वाला हमारा क्रेडिट कार्ड बीच में है। तो चलो गाइस इसको हम लोग पहले बाहर निकाल लेते हैं, उसके बाद आपको आगे वीडियो में मिलते हैं। तो यहाँ पर आप फाइनली देख सकते हो दोस्तों हमारे वाव क्रेडिट कार्ड का अनबॉक्सिंग हो गया है। और यहाँ पर हमें देखने के लिए मिलता है एक प्रीमियम लुक वाला वाव क्रेडिट कार्ड। तो दोस्तों जैसा कि इसका नाम वाव है वैसा ही इसका काम भी वाव है। तो दोस्तों इसका लुक आपको कैसा लग रहा है नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और मुझे तो यार इसका लुक काफ़ी प्रीमियम वाला लग रहा है। तो यहाँ पर कार्ड के फ्रंट में आप देख सकते हैं दोस्तों मेरा नाम यहाँ पर प्रिंट है, जैसा कि यहाँ पर आपका भी नाम प्रिंट रहेगा। और नीचे में लिखा है दोस्तों IDFC first bank family. और इधर साइड में आप देख सकते हैं ये वीसा वेरिएंट का क्रेडिट कार्ड है। और इधर साइड में आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर इस क्रेडिट कार्ड का चिप है और यहाँ पर फर्स्ट लिखा है और इधर बैंक का लोगो है। और यहाँ पर है दोस्तों आपका कॉन्टैक्टलेस पेमेंट करने का एनएफसी फीचर। तो इस क्रेडिट कार्ड का लुक आप देख सकते हो गाइस, कतई जहर वाला लुक में इसको लॉन्च किया गया है। यहाँ पर भी वाव लिखा हुआ है और इसका डिजाइन और कलर मुझे बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है। और इधर कार्ड की बैक साइड की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर कार्ड का पर्सनल डिटेल्स रहता है, जिसको मैंने यहाँ पर हाइड करके रखा है फॉर सिक्योरिटी रीज़न। और यहाँ पर दोस्तों आपको सीवीवी कोड मिल जाएगा, कार्ड का एक्सपायरी डेट नंबर मिल जाएगा और कार्ड का नंबर मिल जाएगा। ऊपर में दोस्तों आपको customer care number, toll free number मिल जाता है। और यहाँ पर IDFC first bank का वेबसाइट भी यहाँ पर मेंशन किया गया है। अब बात करें दोस्तों इस क्रेडिट कार्ड की अप्लाई की, तो मैंने इसको ब्रांच से अप्लाई किया था और मुझे ब्रांच की तरफ से बताया गया था कि इसको लेने के लिए आपको आधार कार्ड और पैन कार्ड का ओरिजिनल कॉपी लगेगा। तो मैं अपने साथ लेकर के ब्रांच गया था और वहाँ जाने के बाद इसको अप्लाई किया हूँ। दोस्तों आप इस क्रेडिट कार्ड को ऑनलाइन भी अप्लाई कर सकते हैं। अपने IDFC first bank के ऑफिशियल ऐप में जा कर के आप इसको अप्लाई भी वहां से भी कर सकते हैं, जो कि अप्लाई करने के बाद इंडियन पोस्ट के जरिए आपको तीन से चार दिन में ये क्रेडिट कार्ड आपके घर पर ही डिलीवर्ड कर दिया जाता है। दोस्तों इस क्रेडिट कार्ड की लिमिट के बारे में बात करें तो आपके क्रेडिट कार्ड के साथ में एक छोटा सा कार्ड दिया जाता है, जिसमें आपके क्रेडिट कार्ड का लिमिट यहाँ पर मेंशन रहता है। और दोस्तों आपका जितने का एफडी रहता है उतने का लिमिट आपको आपके क्रेडिट कार्ड में मिलता है। और दोस्तों अगर आप ब्रांच से क्रेडिट कार्ड अप्लाई करते हैं तो आप ब्रांच से क्रेडिट कार्ड का लिमिट को भी कम ज़्यादा करवा सकते हैं। और यहाँ पर दोस्तों इस वाव क्रेडिट कार्ड की चार्जेस के बारे में बात करें तो सबसे बड़ा बेनिफिट आपके लिए जो निकल के आता है वो इस क्रेडिट कार्ड का आपको कोई भी चार्जेस देना नहीं पड़ेगा। दोस्तों इस क्रेडिट कार्ड का कोई भी ज्वाइनिंग फ़ी नहीं है और कोई भी एनुअल चार्जेस यहाँ पर आपको नहीं देना पड़ेगा। दोस्तों बाकी बैंक के क्रेडिट कार्ड में आपको बहुत सारे चार्जेस देने होते हैं, जैसे कि एनुअल चार्जेस, ज्वाइनिंग फ़ी और हिडन हिडन चार्जेस वगैरह उसमें रहते हैं। लेकिन दोस्तों इस वाव क्रेडिट कार्ड में आपको यहाँ पर कोई भी ऐसा चार्जेस देना नहीं पड़ेगा, तो ये आपके लिए बहुत ही बढ़िया बेनिफिट निकल के आता है। दोस्तों इस वीडियो के नेक्स्ट पार्ट में आपको वाव क्रेडिट कार्ड के बारे में पूरी जानकारी दूंगा, तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रख ले।
तो आई होप दोस्तों आज का ये अनबॉक्सिंग वीडियो आपको पसंद आया होगा। दोस्तों अगर आप ऐसे और भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रख ले, क्योंकि दोस्तों हमारे इस चैनल पर बैंकिंग और गवर्नमेंट से रिलेटेड वीडियोस आते रहता है। तो चलिए दोस्तों आज का ये वीडियो यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं एक और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।